हैलो फ्रेंड्स आज मैं समर स्पेशल स्टोरेश शर्बत की रेसिपी शेर करने वाली हूँ जो आप एक बार स्टोर करके पूरी समर सीजन इंस्टेंट बना कर कपी भी बना सकते हैं तो चलो बना है स्टोरेश शर्बत इंग्रेडियंट्स में हमें चाहिए 250 ग्राम नीम्ब कर सकते हैं सबसे पहले हम एक बर्तन में शक्कर लेंगे इसमें हम करीबन 250 से मेल पानी डालेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर बेल्ट होने देंगे कि इससे कंटिन्योसली चलाते हुए मेल्ट होने देंगे शक्कर को सिर्फ मेल्टी करना है यह शर्बत हमें गर्मी में रोटेक करता है और हमें इसे इंस्टन्ट एनरजी बिलती है शक्कर मेल्ट हो जाए और बबल्स दिखने लगे तब तक स्टाव पर रखेंगे अब हम बबल्स देख सकते हैं और शक्कर भी मेल्ट हो गई है अब हम स्टाव की फ्लेम ओफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोट देते हैं जब तक है ठंडा होता है तब तक हम निम्बुनी चोड़कर रस निकल लेते हैं बस अब है ठंडा हो चुका है इसमें हम निम्बु का रस मिला लेंगे तब तैयार है स्टोरेज निम्बु शर्बत इसे बोटल या एटाइड कंटेनर में भर कर फ्रीज में रख देंगे और चपी मन करें हम एक ग्लास पानी में दो चमच डाल कर इंस्टंट शर्बत बना कर मज़ा ले सकते हैं फ्रेंड्स तो इस समर सीजन में जरूर ट्राइ करें इंस्टंट निम्बु शर्बत और हाँ साथ में आप अपने एक्सपिरियंस नी मेरे साथ शेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक्यू